और हल्का फुल्का है वो तो जब चाहे थोड़ी सी भी आहट आ जाएगी ना तुरंत भौंकने लगेगा, तुरंत चिल्लाने लगेगा। कहता फिर वो जैसे ही चिल्लाने लगेगा, भौंकने लगेगा, वो जैसे ही चिल्लाने लगेगा, बड़ा कुत्ता जो सो रहा है ना वो भी जाग जाएगा और वो भी चिल्लाने लगेगा, फिर तुम उठ के उस चोर को पकड़ लेना। बेचारा वो अपने मित्र के और दुकानदार की बातों में आ गया वो सेठ जी, और उसने वो छोटा कुत्ता भी खरीद लिया। कहता ठीक है, आधे पैसे देने हैं, इतने चुरा ले गया, उससे अच्छा है कि भैया ये कह रहे हैं ये और करके देख लेते। उस छोटे कुत्ते को भी घर जाके उसने बांध के रख दिया। अब पहली रात चोरी हो गई थी, दूसरी रात बेचारा सो नहीं पाया। पुनः दुकान में पहुंचता है तीसरे दिन और कहता है ये क्या किया, रात भर मैं सो नहीं पाया। वो कहता क्यों क्यों नहीं सो पाए? कहता है हमने तो आपके अच्छाई के लिए तो दिया था। वो कहता है रात भर बेचारा वो थोड़ी सी भी आहट हो, छोटा कुत्ता जैसे ही भौंके, बड़ा और जोर जोर से भौंके, वो दोनों भौंकते रहे, रात भर हम सो ही नहीं पाए। वो दुकानदार भी कहने लगा अब क्या करूं, अब क्या इसका छोटा बच्चा दूं कि जिसके पीछे वो शांत हो जाए। वो तो आपका विवेक है, आपका विवेक है कि बड़े को उठाने के लिए हमने छोटा पकड़ा दिया, पर ये तो आपको निर्णय करना था उसको कैसे रखना है, कितनी दूर और क्या करना है, ये तो काम तुम्हारा था। हमने तो अपना काम, अपना व्यापार था, हमने तो कुत्ता बेच दिया, पर ये निर्णय तुम्हें करना चाहिए था कि किसको कहाँ कैसे रखना था। कौन सा कुत्ता राहुल? वो ये तो एक मजाक की हंसी की बात हो गई, ये तो एक बहुत बहुत हंसी मजाक की बात हो गई। ये बड़ा कुत्ता जैसा वह बड़ा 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 व्यक्ति हमें बड़ा ये मन मिला है, ये मन मिला है, ये मन मिला है, पर क्या करे क्या करे, ये मन और ये आत्मा, ये चेतना हमारी सोई है। आदत है खाओ पियो और सो लो। जैसे वो मोटा कुत्ता, बड़ा वजनदार कुत्ता खा पी के सोता था, ऐसी आदत पड़ी है मन को और इसको, इसलिए छोटे नियम, छोटे छोटे नियम, छोटे छोटे संयम रूपी छोटा कुत्ता प्रीते भीतर प्रवेश कर दो, वो जैसे ही भौंकेगा वह मन जाग जाएगा, अरे मेरा तो रात्रि भोजन का त्याग है, मेरा तो अमुक वस्तु का त्याग है। जैसे ही वो छोटा कुत्ता छोटा सा नियम भी भौंक देगा ना, वो बड़ा बड़ा जो सोया है मन, बड़ा जो चेतना बड़ी सोई है ना, वो भी जाग जाएगी, और वो भी जाग जाएगी ना तो पक्का मान लेना तुम भी वह चोरी से और डकैती से बच सकते हो। जो पांच इंद्रियां चोरी कर रही है तुम्हारी, तुम्हारी आत्मा की और तुम्हारे विषयों की, वो भी तुम उससे बच सकते हो। पर हम कहाँ मानते हैं, हम नहीं मान पाते, नहीं मान पाते। कहने के लिए, समझने के लिए सब कह रहे हैं, समझ रहे हैं, पर सत्य को मान नहीं पा रहे हैं, मान नहीं पा। पढ़ो सोमप्रभ स्वामी कुछ कह रहे हैं अगली दो गाथाओं के माध्यम से। पुनः उस इंद्रियों के अधिकार को प्रारंभ करते हुए जीवन जीने की कला समझा रहे हैं कि जीवन जीना है तो छोटे कुत्ते को, वो कुत्ते को ले मत आना, नहीं तो राजीव को महाराज ने कहा था छोटा कुत्ता ले से पिल्ला लेके आ गए, उसको पालोगे तो पाप ही लगेगा। हिंसक प्राणियों को पालने से पाप लगता है, छोटे नियमों को, संयम को धारण कर लो। क्यों? क्योंकि इंद्रियों के निमित्त से क्या क्या होता है, कैसे कैसे पाप होते हैं, ये यहाँ दो श्लोक, दो गाथाओं के माध्यम से यहाँ समझाने का प्रयास किया जा रहा है। पहले श्लोक को पढ़ते हैं और फिर उसका उच्चारण के साथ ग्रंथ रखे हैं। अगर पढ़ना है किसी को तो दे लेना और उसका फिर अर्थ भी समझने का हम प्रयास करते। आत्मानं कुपथेन निर्गयतुं याशु कलाश्वायते कृत्याकृत्य विवेक जीवित हतौ या कृष्ण सर्पायते या पुण्यद्रुम खंड खंडन विधौ स्फुर्जत् कुठारायते तं लुप्तं व्रतद्रुम्यतीन्द्रियगणं जित्वा शुभं युर्भुव। और एक श्लोक पढ़ना है, अगर ग्रंथ हो तो इकट्ठा पढ़ लेना। प्रतिष्ठां यन्निष्ठानयति नयनिष्ठां विघट यत्कृत्वे ध्याते मतिमत वृत्ते प्रेतनुते विवेकस्तोकस्ते क्यं विदतयति यत्ते च विपदं पदं यद्दोषाणां करणनिकुरम्भं कुर्वशे। इन दो श्लोकों के माध्यम से सोमप्रभ स्वामी हमें पुनः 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 जगाने का प्रयास कर रहे हैं कि जाग जाओ, जाग जाओ, जाग जाओ। यह आत्मानं कुपथेन निर्गतयितुं शुक्लाश्वायते। जैसे ये आत्मा को खोटे मार्ग को, खोटे मार्ग में, पापों में ले जाने के लिए अगर कोई निमित्त है, अगर कोई निमित्त है तो ये पांच इंद्रिय और पांच इंद्रिय के विषय है। फिर क्या किया जाए? पर पांच इंद्रियां क्या एक एक इंद्रियों को निकाल कर अलग कर दूं? आंखों को निकाल दूं, कान को निकाल दूं, नाक को निकाल दूं, ये सब इंद्रियों को अलग कर दूं क्या? नहीं, इंद्रियों को अलग नहीं करना है। इंद्रियां मिली है, पुण्य के उदय से मिली है, पुण्य से मिली हुई इस इंद्रियों पर तुम लगाम लगा दो। जैसे घोड़े के लिए घोड़े के लिए लगाम होती है, जैसे घोड़ा आपको जहां चाहे ले जाने के लिए निमित्त बनता है, ऐसे घोड़े पर लगाम लगाई ना, ऐसे ही अपने मन पर, अपने इंद्रियों पर लगाम लगा लो।
लगाम लगा लो। यह कृत्याकृत्य विवेक जीवित हतो कृष्ण सर्पायते, जो कृत्य अकृत्य के विवेक रूप जीवन को नष्ट करने वाला है, यह इंद्रियों का पाप है, इंद्रियों की परिणति है, काले नाग के समान तत्क्षण में नष्ट हो जाती है, इसलिए बच के रहो। यत प्रतिष्ठाम निष्ठाम नयति, जो इंद्रियों का समूह प्रतिष्ठा का अंत करता है। कारण बता रहे हैं, इन पांचों इंद्रियों के विषयों से दूर होने के लिए कारण बताए जा रहे हैं। क्यों इंद्रियों के विषयों से दूर होना? क्योंकि जो जो इस इंद्रियों के विषयों में उलझता है उसकी प्रतिष्ठा भी प्रतिष्ठाचार जी नष्ट होती है। मयंक शास्त्री, प्रतिष्ठा भी नष्ट हो जाती है। जो चंद इंद्रियों के विषयों के पीछे दौड़ता है उसकी प्रतिष्ठा, उसका उसका यश, उसकी कीर्ति सब तत्क्षण में नष्ट हो जाती है। न्याय निष्ठाम विगतति, न्याय मार्ग की जो निष्ठा थी, जो उसका न्याय ईमान जो जो था, वह इंद्रिय विषयों को प्राप्त करने के पीछे वह भूल जाता है कि मैं पुरुष था, मनुष्य था, मैं उच्च कुलीन था, मैं कौन था। कितने सारे कितने सारे कथानक और दृष्टांत आपने सुने होंगे कि जीव ने अपने मात्र चंद इंद्रियों के विषयों की पुष्टि के लिए कुल, घर, परंपरा सबका सत्यानाश कर दिया, न्याय ईमान तक बेच दिया। अकृत्य मति माधते, अकरणीय, जो करने योग्य नहीं है ऐसे भी कार्यों में बुद्धि चली जाती है, ऐसे भी कार्यों में बुद्धि चली जाती है। देखो ना, जो बेचारा वह शराब पी के खुश हो रहा है, इंद्रियों का आनंद लूट रहा है, मस्ती में जी रहा है, ये तक भूल जाता है नाली में पड़ा है, नाली का पानी पी रहा है कि अमृत पी रहा है। नहीं देखा, नाली में पड़ा है और कह रहा अमृत है। सब सब अपना कुल, अपना घर, अपना यश, अपनी कीर्ति, सब सब एक क्षण में जीव नष्ट कर देता है। अतपसी प्रिय तनुते, असंयम से प्रीति कर लेता है, पापों से, अव्रतों से प्रीति कर लेता है। विवेकत्स उत्से कम विदयति, विवेक का, ज्ञान का जो उत्साह है वह भी नष्ट होता है। आज आज क्यों युवाओं को पढ़ाई में मन नहीं लग रहा, क्यों जीवों को किसी कार्य में मन नहीं लग रहा? कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं वह इंद्रियों का विषय जब जब सताता है तब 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 तक जीव भ्रमित होता है, और इसी कारण से सब कुछ जानने के बाद भी निर्मल जी कुछ नहीं कर पा रहे। You know निर्मल जी, आप जानते हो ना? तो कहते ही महाराज जी I know, जानता तो हूँ पर मानता नहीं हूँ, मानता नहीं हूँ। विवेक नष्ट हो जाता है, विवेक नष्ट हो जाता है। विवेक क्या, पूरा जीवन तो नष्ट कर लिया, गोंद दिया।
मात्र इंद्रियों के विषय के पीछे, मात्र इंद्रियों के विषय के पीछे विपदम च दत्ते, विपत्तियां भी, विपत्तियों का भी सामना करना पड़ता है। जो जीव भूल जाता है इंद्रियों के विषय में अपने आप को। तद्दोषानाम पदम करण निरुत्सवम वशे कुरु। इसलिए दोषों के स्थान, दोषों के स्थान रूपी इंद्रियों को वश में करो। दुनिया के वश, दुनिया को वश में करो नहीं करो, पर अपने आप को तो वश में कर ही लो। इंद्रियों को तो वश में कर ही लो, इंद्रियों को तो वश में कर ही लो। पूरी तरीके से नहीं कर पा रहे हैं, कुछ कुछ अंशों में ही कर लो, अन्यथा छठे काल में, छठे काल में पहुंचाने से आपको कोई रोक ही नहीं सकता, रोक नहीं सकता, रोक नहीं सकता। इस इंद्रियों के जंजाल से, विषयों के जंजाल से अपने आप को बचाने का प्रयास करो, बचाने का प्रयास करो, बचाने का प्रयास करो। समय हो रहा है, समय हो रहा है। क्या भरोसा, क्या भरोसा, क्या भरोसा। अभी ये हेमेंद्र जी कह रहे थे पंडित जी आपके कि दगाबाज कह रहे थे ना, दगाबाज है, दगाबाज है, कोई दूसरा दगाबाज नहीं है, कोई दूसरा दगाबाज नहीं है। आपकी इंद्रिया, आपका मन ही सबसे बड़ा दगाबाज है। उस दगेबाज को संभाल लो, उस दगेबाज से दूर हो लो, सब काम हो जाएगा, सब काम बन जाएगा, सब काम बन जाएगा। सोचो, विचार करो। देखते देखते राहुल आज दूसरा दिन भी समोषण विधान का पूर्णता की ओर है। पता नहीं चलेगा कब समय निकल जाएगा, पता नहीं चलेगा कब समय निकल जाएगा। जब यहाँ बैठे बैठे गुड्डा भाई एक मुख्य समोसरण और ये चौबीस मंडल बनाकर आपको इतना दृश्य, अब अद्भुत दृश्य दिख रहा है, फिर उस विरागोदय में जब तीन सौ साढ़े तीन सौ पिछियों के साथ वह लगभग कितने सात सौ कुछ सात से सात सौ अस्सी तो भगवान के कल्याणक मनाने का एक साथ प्रतिमाओं का वह विशाल उत्तुंग उत्तुंग प्रतिमाएं और उतने समोसरण कितने, यहाँ तो वह पूरे चौबीस भी नहीं लगे, एक ही समो एक ही समोसरण है। पर सोचो, विचार करो, वहाँ लगभग सत्तर अस्सी कुछ महीने से भी अस्सी समोसरण, अस्सी सौधर्म, अस्सी कुबेर, अस्सी माता पिता, ये दृश्य। और मात्र यहाँ तो तीन ही मुनिराज है, वहाँ कम से कम तीन सौ मुनिराज और आरिका माता है आदि। वह अद्भुत दृश्य जो यति सम्मेलन के रूप में आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ तो भले ही कंजूसी से आप पहुँच नहीं पाए, क्योंकि अपने नगर में तो कहीं ना कहीं पंडित जी राग द्वेष रहता ही रहता है, ऐसे स्थान पर पहुंचकर अपने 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 आप को धन्य करने का प्रयास करो, क्योंकि वह अद्भुत दृश्य देखने जैसा होगा। यहाँ मात्र तुमने ये छोटी सी गंध कुटिया लगवा ली तो इतना आनंद आपको आ रहा है, फिर ऐसे विशाल विशाल अस्सी अस्सी समोसरण जहाँ लगे हो वहाँ क्या दृश्य होगा, क्या दृश्य होगा। वह दृश्य देखने के लिए हमें पहुँचना आवश्यक होगा। तभी वास्तव में जो आगम की पूर्व विधा आचार्य भगवंतों ने बताई थी, जिसका यति सम्मेलन पंडित जी नाम है, वह दो इससे मतलब दो हज़ार बारह, दो हज़ार सत्रह और अभी पुनः दो हज़ार बाईस में वे अद्भुत इस दृश्यों के साथ हमें उस जीवन के बगीचा के उन फूलों को फूल बनकर नहीं, उसकी उस सुगंध को सूंघने के लिए पहुंचना है। मात्र माताओं इसीलिए इसलिए तो कम से कम पहुंच ही जाना। दो चार छः दस बीस पचास साधुओं को तो तुमने अधिक से अधिक एक साथ देखा होगा, तीन सौ पाँच सौ साधु एक साथ जहाँ विचरण कर रहे होंगे, जहाँ इतना बड़ा वह पंच कल्याणक यति सम्मेलन आदि आदि युग प्रतिक्रमण होने वाला है, उस स्थान पर अपने जीवन में पुण्य का उदय करने के लिए उस विरागोदय के पास और विरागोदय से जुड़ने का प्रयास करो। जो पुण्यवान है वही जुड़ पाएगा और नहीं है वो तो जुड़ ही नहीं पाएगा। क्या करे, क्या करे, क्या करे महेंद्र पंडित जी, जीव अपनी अपनी मात्र बात रखने के लिए क्या कुछ कर जाता है और क्या कुछ नहीं कर पाता। ऐसे भी जीव है, ऐसे भी जीव है राजीव जी, वह मात्र अपने अपनी विषयों की, अपनी बातों की पुष्टि के लिए देवशास्त्र गुरु को भी भूल जाते हैं। मैं तो कहता हूँ सब भूल जाओ, चंद दिन और बचे हैं, चंद दिन और बचे माताओं, फिर पता नहीं ये समोसरण तो विघट ही जाएगा। और समोसरण जैसे ही विघटता है, विहार भी भगवान का भगवान का भगवान का तो विहार भी हो जाता है। इसलिए कुबेर जी सोच लेना, धन दे दिया, धन तो दे ही दिया, अब धन दिया है तो तन भी देना पड़ेगा। बैठेगा रत्नेश, तन भी देना पड़ेगा। जब धन दिया है, तन दिया है, महावीर मार्बल मार्बल भी दे दिया है, समय भी दे दिया है, तो मन से और कह दो, तन दे दिया, धन दे दिया, मन से और कह दो, मन लगा के बचे हुए दिन आराधना कर लो, भगवान की पूजा कर लो। और कितना बड़ा सौभाग्य, कितना बड़ा सौभाग्य, लोगों को एक सौभाग्य मुश्किल से मिलता है, एक सौभाग्य मुश्किल से मिलता है। कल अहो भाग्य हमारा कि वह धरती के देवता जिनकी शरद पूर्णिमा के दिन हम वह जन्म महोत्सव मनाने का सौभाग्य प्राप्त कर रहे हैं, अब विरले ही पुण्यात्मा आ पाएंगे, बाकी तो पता नहीं कहाँ छिमा के रह जाएंगे। पुण्य जिसका है वही निर्ग्रंथ के सानिध्य में निर्ग्रंथों की आराधना करने के लिए पहुंचेंगे। जो राग द्वेष से सने हैं बेचारे राग के द्वेष में सने रहेंगे। इसलिए समझेंगे, अभी तो एक ही कल की ही बात की है, अभी ग्यारह को भी आपके पास बहुत बड़े मौका है, तेरह को है, और बाकी का तो बाकी आप लोगों का विषय है। ये सोचना एक के बाद एक सौभाग्य हमें मिल रहे हैं। ये सौभाग्य ये सौभाग्य के दिन हैं और सौभाग्य के दिनों को हमें महाभाग्य बनाना होगा। गुड्डा भाई, तुम श्रीफल नहीं चढ़ाते, तुम श्रीफल नहीं चढ़ाते तो शायद इतने भले भले ही जो जैसा निमित्त बना हो, क्या करे, जिसका जितना पुण्य, पंडित जी अब पुण्य ही आप लोगों का उतना था, निमित्त भी बने ही थे, पर जैसा जिसका जितना पुण्य था उतना कम से कम तुमने वह निमित्त बने तो काम इतना आगे बढ़ा ही सही। ये सबके पुण्य का सामूहिक उदय है कि एक के बाद एक मौके हमें सामूहिक पुण्य अर्जन के मिल रहे हैं। ऐसे ही पुण्य अर्जन को उत्कृष्टता की ओर ले जाने का पुरुषार्थ करें, क्योंकि समय हो गया है। भाग लो, भाग लो, भाग लो नहीं, क्या करे, वह दो ही शब्द लोगों ने सुने थे, भाग लो भाग लो। किसी ने विपरीत अर्थ ले लिया सो भाग ले, और कोई समय पे समझ गए सो गुड्डा भाई भाग लिया, नहीं तो भाग लो। समय हो गया है। जीवन के उस बगीचा के फूलों की सुगंध को सूंघने का पुरुषार्थ करो। समय बहुत अल्प है, समय बहुत अल्प है, समय को समय पे समझना है। इसलिए पुनः समय पर कल अद्भुत क्रियाओं के साथ, अद्भुत आनंदोत्सव के साथ कल भी और आने वाले समय में भी हम अपने आप से, आत्मा से, धर्म से जुड़ते हुए भाग लेने का प्रयास करेंगे, भाग लेने का नहीं। समय पर समय की बात के लिए समय पे मिलते हैं, क्योंकि समय पे किया गया काम समय को दिलाता है। बोले भगवान महावीर स्वामी की।